नमस्कार, बेसिक मैथमेटिक्स के भाग 3 में आपका स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि पहला और दूसरा भाग आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। आज हम लोग तीसरे भाग में दशमलव का जोड़ और घटाना से शुरू करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, कुछ सवाल हम ले लेते हैं। दशमलव पर आधारित प्रश्न, जोड़ और घटाना, जोड़ और घटाना, ठीक ना। दशमलव का जोड़ और घटाना, इसके लिए कुछ क्वेश्चन लेते हुए चलते हैं और उसको हल करते हुए चलते हैं। पहला क्वेश्चन, 5.0 प्लस 0.5 प्लस 3.5। देखिए, ये सब दशमलव में है। तीन संख्याएं हमको दशमलव मिली है, उसका योग ज्ञात करना है। तो इसको कैसे योग ज्ञात करते हैं? देखिए, योग ज्ञात करने के लिए दशमलव का दशमलव के नीचे होना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे मैं करके एक दिखाता हूँ। 5.0, 0.5, 3.5। अब इसको जोड़ेंगे तो इसको 5 5 10 हासिल 1, 5 3 8 1 9, तो ये 9.0 हुआ। तो इसका उत्तर 9.0 आया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 2, 0.005 plus 0.03 plus 0.2 plus 1। अगर इसको जोड़ा जाए तो देखिए कैसे जोड़ते हैं। 0.005 पहला लिख लिया इसको, फिर इसके बाद देखिए इसको जब लिखना हो तो ये दशमलव यहाँ ही रहेगा। इसके बाद चाहे अंक इधर उधर जहाँ भी लिखा जाए, 0 और 3 लिखा और ये 0 यहाँ लिखा, ठीक ना। ये लिखेंगे तो दशमलव यहीं रहेगा और 2 और ये 1। देखिए इधर अगर जगह खाली हो रहा है तो यहाँ आप 0 लगा सकते हैं, ठीक ना। और एक को देखिए, एक जगह अगर ऐसे लिखा हुआ तो ये 1.000 लिख सकते हैं इसको। तो हमको इसका एक का दशमलव मिल गया, ये दशमलव यहाँ होता है, यहाँ लिख लेते हैं इसको, तो ये 1.000 हो गया। अब इसको जोड़ेंगे तो जोड़े 5 3 2 1, ये उत्तर आ गया। तो दशमलव का जोड़ इस प्रकार का होता है। कुछ और उदाहरण ले लेते हैं। तीसरा क्वेश्चन है 0.7 प्लस 5.7 प्लस 8.24। इसको ऐड करते हैं, ठीक ना। 0.7, 5.7, देखिए 8.24, ये ऐसे ही जुड़ेगा, ठीक ना। तो जोड़ेंगे तो 8 7 7 14 15 16 1 हासिल, 8 5 13 1 14, ठीक ना। तो ये जोड़ हो गया। फिर चौथा क्वेश्चन देखते हैं।
42.54 प्लस 72.5 0.005, इसको ऐड कर लिया तो इसको जोड़ेंगे तो कितना आएगा 42.54, फिर 72.5, इसको जब लगाएंगे तो यहाँ लगाएंगे 0.005 ऐसे। और अगर आपको जोड़ने में दिक्कत हो रहा हो तो यहाँ आप जीरो लगा सकते हैं इसको ऐसे। यहाँ आप जोड़ लेते हैं तो ये 5, ये 4, 5 5 10, हासिल 1, 2 2 4 1 5, 7 4 11, तो ये उत्तर आ गया। तो दशमलव का जोड़ इसी प्रकार होता है। अब माइनस भी देख लेते हैं, घटाना कैसे होता है। पांचवा प्रश्न, 5.0 में से 0.5 घटाएंगे तो देखिए इसको लिखेंगे 5.0 और माइनस करेंगे तो माइनस 0.5, इसको ऐसे घटाएंगे। देखिए घटाएंगे जैसे हम लोग घटाते हैं, बस दशमलव है तो दशमलव लगा लिया, बाकी घटाना वैसा ही है। जैसे 0 में 5 नहीं जाएगा तो ये बगल वाले सुधार लेगा तो 10 हो गया, और एक दे दिया तो ये 4 हो गया। 10 में 5 गया 5, और ये 4 बचा तो ये 4, तो घटेगा भी इसी तरह का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं एक। देखिए -5.0, -0.5, -3.5। अब देखिए मैंने बताया था पिछली क्लास में, अगर सबके संग माइनस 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 लगा हो तो एक माइनस लगाकर अंक को जोड़ दिया जाता है, मतलब इनको इनको आप जोड़ दीजिए। तो ये यहाँ 5.0, 0.5, 3.5, इसको जोड़ लेते हैं। 5 5 10, हासिल 1, 5 3 8 1 9, तो ये आया 9.0। तो दशमलव का जोड़ इस प्रकार का हुआ। एक क्वेश्चन और अलग देखते हैं, प्रश्न नंबर 7। देखिए लिखा है इसमें 2.5, 3.76, 14.089, ठीक ना। इसको जोड़ते हैं कितना आएगा, को जोड़ें, ये क्वेश्चन था, तो जोड़ेंगे तो 2.5, 3.76 और ये 14.089, ठीक ना, ऐसे।
आप इसको जोड़ लेते हैं, यहाँ जीरो लगाना तो लगा सकते हैं। 9 8 6 14 हासिल 1, 7 5 12 1 13 हासिल 1, 4 3 7 8 9 1 10 और 1 हासिल 1 1 2। ये अपना उत्तर आ गया। तो दशमलव का जोड़ इस प्रकार का होता है, घटाना भी इसी प्रकार देख लिया हमने। अब गुणा करके देखते हैं दशमलव का गुणा। देखिए पहला क्वेश्चन लिखते हैं 2.3 गुणे 5। तो जैसे पहले गुणा करते हैं वैसे गुणा कर लेंगे। देखिए लिख लेते हैं 2.3 गुणे 5। इसमें हम दशमलव को भूल के पहले गुणा कर लेते हैं, कितना आ रहा है, 5 तिहाई 15 हासिल 1, 5 दूनी 10 1 11। ये हमारा गुणा हो गया। अब बारी आई दशमलव लगाने की। दशमलव देखिए, दशमलव के इधर कितने अंक हैं, दशमलव के पहले एक अंक पर है, मतलब दशमलव एक अंक के बाद लगा है। तो हम लोग भी उत्तर में दाईं तरफ से, देखिए दाईं तरफ से गिनकर एक स्थान के बाद दशमलव लगा देंगे। तो ये हो गया 11.5 उत्तर हो गया। चलिए एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। 4.625 गुणे 15। ठीक, तो पहले जैसे इसका गुणा करते हैं वैसे गुणा कर लेंगे। 5 पचे 25, देखिए गुणा मैंने पहली क्लास में बता दिया है। 5 पचे 25 हासिल 2, ठीक, 5 0 जा 0 और 0 में 2 जोड़ेंगे तो 2, 5 छक्के 30, 0 हासिल 3, 5 चौक 20, 3 23। फिर यहाँ क्रॉस लगता है, एक गुणा सब में करेंगे तो वही चीज़ आ जाएगा। तो 1 पंचे 5, 1 0 जा 0, 1 छक्के 6, 1 चौके 4, और इसको जोड़ लेते हैं। 5 5 2 7, 0 6 3 9, 4 2 6। ये हमने दशमलव पहले गुणा कर लिया। अब दशमलव देखते हैं कहाँ लगा है। तो देखिए दाईं तरफ से दशमलव 1 2 3, 3 स्थान के बाद दशमलव लगा है, तो हम भी दशमलव दाईं तरफ से 3 अंक के बाद लगा देंगे, 1 2 3। तो ये अपना उत्तर आ गया, ठीक ना। दशमलव गुणा इस प्रकार का होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन है 5.25 गुणे 5.5। अब इसका गुणा करके देख, दशमलव दोनों जो है लगा है, तो फिर इसको कैसे हल करेंगे। तो देखिए दशमलव को अभी देखना नहीं है, अभी जैसे गुणा करते हैं हम लोग वैसे गुणा कर लेंगे। 5 पचे 25 हासिल 2, 5 दूनी 10, 2 12, हासिल 1, 5 पचे 25, 1 26, लिख लिया। फिर 5 का ही गुणा करना है तो जो चीज़ ऊपर है वही चीज़ आ जाएगी। 5 गुणा फिर से करना है तो 5 2 6 2 लिख लिया। अब इसको जोड़ लेते हैं तो 5 2 7, 6 2 8, 6 2 8 और 2, ये जोड़ लिया, हल कर लिया। अब दशमलव देखते हैं। दशमलव देखिए यहाँ दशमलव 2 स्थान के बाद है और दशमलव यहाँ एक स्थान के बाद है, तो दोनों को गिन लेंगे कितने बाद है। तो देखिए 1 2 3, तो यहाँ दशमलव उत्तर में दाईं तरफ से 3 स्थान के बाद लगाएंगे। यहाँ जितना भी दशमलव इधर से गिन लेते हैं इसको, 1 2 3, दशमलव के इधर 2 स्थान, दशमलव के इधर 1 स्थान, 2 और 1 3, तो उत्तर में दशमलव दाईं तरफ से 3 स्थान के बाद लगाएंगे, 1 2 3, तो ये उत्तर आ गया। अब देखिए दूसरा टॉपिक देखते हैं। इसमें है किसी भी संख्या में 10 से गुणा करना, 100 से गुणा करना या 1000 से गुणा करना सिखाएंगे। देखिए पहला क्वेश्चन है 0.51 गुणे 10, फिर 34.8 गुणे 10, ठीक, फिर 5.01 गुणे 100, 2.74 गुणे 10, 0.05 गुणे 1000, ये है गुणा। फिर 8.15 गुणे 10,000, फिर 862 गुणे 10 बराबर, और लास्ट है 120 गुणे 1 2 3, ठीक ना। ये है 10 का, 100 का, 1000 का, किसी संख्या में गुणा करते हैं तो इसका डायरेक्ट आंसर लिख सकते हैं। ये रहा गुणा, इसी संख्या में मैं भाग का भी लिख देता हूँ तो अच्छी तरह समझ में आ जाएगा आपको। 2 3 4 5 6 7, ये 8। इसी प्रकार इधर भी देख लेते हैं। 1 321.5 गुणे सॉरी भागे 100 सेकेंड, 24.09 भागे 10, तीसरा 9 भागे 1000, 36 भागे 100, 769, 769 भागे 100, 860 भागे 10 और 325.125 भागे 100। इनको देखते हैं। देखिए ये है, इसमें पहला क्वेश्चन देखिए, गुणा, अगर गुणे की बात करें, किसी भी संख्या में अगर 10 से 100 से 1000 से गुणा करना हो या भाग करना हो तो इसका डायरेक्ट उत्तर आता है। देखिए कैसे होता है। देखिए इसमें लिखा हुआ है 0.51 गुणे 10। जब 10, देखिए 10 में एक जीरो है, ठीक ना, तो एक जीरो है तो इसका मतलब ये दशमलव एक स्थान दाएं इस तरफ चला जाएगा, ठीक ना, तो इसका उत्तर आ जाएगा 5.1। ठीक, ये दशमलव एक स्थान आगे चला गया, ठीक ना। गुणा करने के बाद दशमलव दाईं तरफ सरकता है, जितने जीरो हो उतनी बार आगे जाएगा, ठीक ना। 2 जीरो होगा तो दशमलव 2 बार आगे जाएगा। इसी प्रकार ये भी, यहाँ भी एक जीरो है तो ये दशमलव यहाँ चलाएगा, तो ये हो गया 34 और 8 यहाँ दशमलव, तो दशमलव अंत में जब होता है तो इसको नहीं लिखते हैं, तो ये हो गया 348 आंसर ही हो गया इसका, ठीक ना। इसको आप गुणा करेंगे तो घूम इतना आएगा ही, ये आएगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, 2 जीरो लगे हैं मतलब दशमलव 2 स्थान आगे जाएगा, तो इसका उत्तर आ जाएगा 5 0 1 दशमलव, मतलब यह दशमलव यहाँ था, 1 2 आ गया, तो ये खत्म हो गया। फिर इसके बाद 1 0 है तो ये दशमलव एक बार आगे चला जाएगा, ये आंसर हो गया। ये दशमलव यहाँ था, यहाँ चला गया, ये उत्तर आ गया। फिर इसके बाद देखिए 1 2 3 दशमलव 3 बार आगे जाएगा। देखिए हमने लिख दिया यहाँ, पहले ये यहाँ था, यहाँ से 3 बार आगे जाना है, 1 2 3, तो देखिए ये यहाँ आ गया। अब दशमलव यहाँ लग गया तो शुरू में जीरो लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक ना, और दशमलव के बाद भी ज़रूरत नहीं है, हटा भी सकते हैं इसको। ये हो गया 50। इसके बाद अगर दशमलव जीरो लगाएं तो कोई दिक्कत नहीं है। 1 2 3 4, मतलब 4 बार आगे जाएगा ये, 1 8 5। देखिए इसके बाद और आगे अगर दशमलव ले जाना हो तो जीरो नहीं है तो हम जीरो बढ़ा लेते हैं यहाँ पर। अब देखिए ये यहाँ है, 4 बार आगे जाना है, 1 2 3 4, 1 2 3 4, मतलब ये समाप्त।
ये इसका उत्तर ये आ गया। फिर इसी तरह अगर देखिए यहाँ दशमलव नहीं है, दशमलव कोई आगे पीछे नहीं जाना है, तो इसमें क्या करेंगे, बस 862 लिख लेंगे, एक जीरो है, एक जीरो लगा देंगे, ये उत्तर ही आ गया इसका। फिर इसी प्रकार इसको अगर लिखना चाहें तो 120 लिखा, 1 2 3, 1 2 3, ये उत्तर आ गया, ठीक ना। इससे गुणा हो गया। इसी प्रकार भाग देखते हैं। देखिए भाग में क्या होता है, जैसे गुणा में दशमलव दाईं तरफ गया तो भाग में दशमलव बाईं तरफ जाएगा, अपना उत्तर आता चलेगा। देखिए जैसे 2 जीरो हैं, दशमलव दो बार इधर चला जाएगा बाईं तरफ, एक यहाँ लग जाएगा तो लगेगा 3.215, ये उत्तर आ गया अपना। फिर भाग करेंगे, एक जीरो है तो एक दशमलव एक बार यहाँ चला आएगा तो ये उत्तर हो जाएगा 2.409, ये उत्तर हो गया, ठीक ना, डायरेक्ट उत्तर। फिर इसके बाद अगर 9 से 1000 से भाग करना हो 9, देखिए ये इसका दशमलव पहले खोजिए कहाँ है, तो इसका दशमलव कहीं नहीं होता तो ये यहाँ होता है, ठीक ना, शुरू में दशमलव यहीं होता है। अब इसमें 3 बार आगे ले जाना है तो मैं यहाँ एक बार, तो यहाँ आगे ले जाने के लिए कुछ है नहीं तो मैं यहाँ एक जीरो बढ़ा लेता हूँ, इधर जीरो जितना इच्छा हो उतना हम बढ़ा सकते हैं। तो 1 2 3, 1 2 3, तो ये दशमलव घूम यहाँ आ जाएगा, ये उत्तर आ गया 0.009, ये उत्तर आ गया। फिर 36 से भाग करेंगे तो देखिए 36 में 100 का भाग करना है, दशमलव यहाँ होता है शुरू में, अब दो स्थान आगे जाना है तो 1 2, तो ये उठकर यहाँ चला आएगा, ठीक ना। तो 0.36 लिखा हुआ है, ये उत्तर भी सही है, इसके आगे जीरो भी लगा सकते हैं, ठीक ना। तो 0.36 हुआ। इस जीरो का कोई मतलब नहीं होता, बस इतना होता है कि अगर जीरो शुरू में लगाया तो इससे पता चलता है कि दशमलव हमने लगाया हुआ है, ठीक ना। अगर ऐसे तो लाजमी साथ ध्यान न दे तो 36 ही पढ़े तो ये जीरो लगा लिया, ठीक ना। तो इस ये ऐसे लिख सकते हैं इसको। अब इसको अगर 100 से भाग करेंगे तो कितना आएगा, 7 6 9, दशमलव सबसे अंत में होता है यहाँ पर, दो दो जीरो है यहाँ पर, तो दो बार बाईं तरफ आएगा, 1 2। इसी प्रकार 10 से भाग करेंगे तो 860 दशमलव, मतलब ये एक जीरो है तो यहाँ दशमलव हमेशा शुरू में यही होता है, एक बार इधर जाएगा तो ये जाएगा यहाँ, तो 86 हो जाएगा। फिर इसका देखते हैं, देखिए 825 और 125, दो जीरो है तो दशमलव बाईं तरफ दो बार जाएगा, तो 1 और 2, तो ये यहाँ चलाएगा, तो ये अपना उत्तर हो गया। तो ये गुणा जब हो 100, 200, 1000, 10 हो तो इसका गुणा और भाग इस प्रकार किया जाता है। अब अगला टॉपिक देखते हैं। अगला टॉपिक है भिन्न को दशमलव में बदलना। देखिए भिन्न को दशमलव में बदलना, बदलना, ठीक ना। अभी हमने दशमलव को भिन्न में बदलना सीख लिया है। अब भिन्न को दशमलव बदलते हैं, कैसे बदलते हैं कुछ क्वेश्चन लिख लेते हैं हम यहाँ। 50/8, 9/4, 16/125, चौथा 1/25, पांचवा 101/5, छठवां 203/4, सातवां 61 23/6। ठीक ना, इनको पहले कर लेते हैं। देखिए इसको पहले भाग करते हैं दशमलव बदलने के लिए। देखिए जो ऊपर होता है अंश होता है, ये भाज्य बनता है, हर भाजक होता है। ठीक है, इसको हमेशा याद रखिएगा। अब इसको भाग करते हैं तो 8, मैंने जैसे पहले भाग बताया, 8 का पाना पड़ना है कि 50 आए, और अगर 50 नहीं आए तो 50 से कम आए, तो 8 6 48, 8 6 48 माइनस करेंगे तो 8 50, ठीक ना, 50 में 48 गया 2। अब देखिए शेषफल आ गया, ठीक ना, इसके आगे कुछ उतारने के लिए यहाँ पे भी नहीं है, तो ये शेषफल हो गया। तो अगर बोलें कि शेषफल भागफल ज्ञात करें तो ज्ञात हो गया। अगर हम बोलें इसको कि दशमलव में ले जाके आंसर बताएं तो क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ एक दशमलव लगाते हैं। यहाँ एक दशमलव लगाने के कारण इस शेषफल को एक जीरो प्राप्त हो जाएगा, ठीक ना। अब चूंकि एक बार दशमलव लग चुका है तो हमेशा शेषफल को एक जीरो अपने आप प्राप्त हो जाएगा, ठीक ना। अब 20 आया, अब 8 का पहाड़ा पढ़ेंगे कि 20 से अधिक ना हो, या तो 20 आ जाए या 20 से कम, तो 8 दूनी 16, 8 त्रिक 24, 24 ज़्यादा हो गया तो 8 दूनी 16 कर दिया, 16 माइनस करेंगे 4 आ गया। अब चूंकि एक दशमलव लग चुका है तो शेषफल को हमेशा एक जीरो मिल जाया करेगा। तो अब 8 का पहाड़ा पढ़ेंगे कि 40 आ जाए, तो 8 पंचे 40 हो गया। तो दशमलव में इसका आंसर कितना आया, 6.25। अगला क्वेश्चन 9/4 है, तो 9/4 में ये 4 यहाँ लिखाएगा, 6 यहाँ, 9 यहाँ। अब 4 का पहाड़ा पढ़ेंगे तो 4 दूनी 8, 1 आया, ये भागफल शेष पर प्राप्त हो गया, मगर अपने को दशमलव में लेके जाना है तो यहाँ दशमलव लगाएंगे तो एक जीरो प्राप्त हो जाएगा। अब 4 दूनी 8, 2 शेषफल प्राप्त हो गया, फिर एक जीरो लगा सकते हैं तो 4 पंचे 20, ये कट गया पूरा, शेषफल जीरो हो गया, तो 2.25 उत्तर हो गया। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, 16/125। देखिए इसमें 125 ज़्यादा है तो इसको अंदर नहीं लिखेंगे, ठीक ना, इसको बाहर ही लिखते हैं, इसको अंदर लिखते हैं। ये रहा इसे। अब 125 के पहाड़ा में एक बार में भी ये नहीं होगा, ठीक। तो क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर एक दशमलव लगाएंगे। ये चीज़ यहाँ चाहे यहाँ लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो यहाँ 160 आ गया, ठीक ना। एक दशमलव लगाने के बाद एक जीरो मिल जाता है, तो ये 160 हो गया। अगर 125 का पढ़ा पढ़ें तो 125 से कम 125 चला जाएगा, ठीक ना। 125 दूनी में ज़्यादा हो जाएगा, 250 हो जाएगा, तो एक कम 125, ठीक। अब इसको घटा लेते हैं, ये 35 आ गया और अब शेषफल आ गया, तो इसमें फिर एक जीरो अपने आप प्राप्त हो जाएगा क्योंकि दशमलव लग चुका है। अब इसका 125 का पढ़ा पढ़ेंगे कि 135 के आ जाए। देखिए मैं अलग से मैं यही करके दिखा देता हूँ। 125 का गुणा 2 में करेंगे तो 250 आ जाएगा, 5 दूनी 10, 2 दूनी 4, 1 5, ये 250 आ गया। अभी इससे कम है तो 3 बार पढ़ के देखते हैं। 5 3 15 हासिल 1, 3 दूनी 6, 1 7, 3 1 कम 3। देखिए 375 ज़्यादा हो गया तो 2 बार वाला ले लेंगे, 2 बार, तो ये आया 250। अब माइनस कर लेते हैं, 5 में 5 गया 0, 3 में 2 गया 1, ये आया 100। अब चूंकि दशमलव लग चुका है तो एक जीरो मिल जाएगा, तो एक जीरो लगा लेते हैं, ठीक ना। अगर 125 का पहाड़ा पढ़ें, इस तरह पढ़ते चलें तो एक बार 8 बार देखते हैं पढ़ के, ठीक ना। 8 5 40 हासिल 4, 8 दूनी 16, 4 20, 8 1 8, 2 10, ठीक ना। तो 125 अट्ठे 1000 आता है, इसको याद रखिएगा, आगे आपको काम आएगा। तो 8 बार में 1000 आ गया, तो ये कैंसिल हो गया, ठीक ना। तो इसको जब भाग करेंगे तो 0.128 आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। 1/25 बटे 1/25 को हल करेंगे तो ये आएगा 25 यहाँ लिखेंगे, 1 यहाँ लिखेंगे। 25 के पाना में एक शुरू में ही नहीं आएगा, 25 से कम 25 ज़्यादा हो जाएगा, तो हम यहाँ दशमलव लगा लेंगे। दशमलव लगाने के बाद एक जीरो अपने पास मिल जाएगा। अब देखिए 25 से अभी भी 10 कम है, तो इसको और आगे जीरो देने के लिए एक जीरो यहाँ लगाएंगे तो एक जीरो यहाँ लगाते हैं, ठीक ना। इसको ख्याल रखिएगा, दशमलव लगाने के बाद एक बार जीरो मिल सकता है, अगली बार जीरो लगाने के लिए फिर ऊपर एक जीरो बढ़ाना पड़ेगा, तो 100 हो गया, तो 25 चौके 100, ये उत्तर आ गया। अब 101/5 को देख लेते हैं, 101/5 को देखते हैं।
5 101, देखिए 5 दूनी 10, एक चला गया, माइनस ये 0 आ गया। अब इसको 1 उतारा, अब देखिए ये 1 आया, 5 एकम 5 तो ज़्यादा हो गया, नहीं जा रहा है, ठीक ना। इसको शेषफल लगा के नहीं छोड़ सकते, इसको भी जब तक एक बार भी भाग नहीं देंगे तब तक ये शेषफल नहीं कहलाता। ये तो हमने केवल यहाँ से उतार के यहाँ रख दिया, तो यहाँ से रख देने से शेषफल नहीं आता। जब घटाते हैं, भाग पढ़ के घटाते हैं, जो उत्तर आता है वो माइनस शेषफल होता है। तो इसको पहले एक बार क्या करेंगे, 5 एकम 5 ज़्यादा है तो 5 0 जा करेंगे 0, फिर घटाया 1, अब ये शेषफल हो गया, ठीक ना। और अगर शेषफल तक ज्ञात करना होता तो अपना उत्तर आ जाता। अब चूंकि दशमलव में चाहिए तो आगे दशमलव लगा लेते हैं, यहाँ पर भी दशमलव लगाया तो यहाँ 0 मिल गया, 5 दूनी 10, ठीक ना, ये उत्तर हो गया। दशमलव बदलना समाप्त हुआ, देखा हमने, उम्मीद करते हैं हम आपको समझ में आ गया होगा। हम अब अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।